आज मैं चने की दाल मे चीनी डालकर ऐसी चीज़ बनाने वाली हूँ जो सात से आठ मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। आप एक बार इसे बनाकर खाएँगे तो दोबारा खाने से खुद को रोक नहीं पाएँगे। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं और आप चाहे तो इसे बर्थडे पार्टी या त्योहारों में भी बना कर के खा सकते हैं। और इसे आप सात से आठ दिन तक फ्रिज में रखकर आप इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है चना दाल। तो यहाँ पर मैं एक कप चना दाल ली हूँ और इसे मैं हल्का गुनगुना पानी में तीन से चार घंटे के लिए भिगोकर रख दी थी। चना दाल अच्छा से फूल गए हैं, ये देखिए। तो एक मैं तोड़कर भी दिखा रही हूँ, देख सकते हैं चना दाल बहुत अच्छा से फूल गए हैं। इस तरह से चना दाल को भिगो कर लेना है। अब चना दाल को हम एक छलनी में डालकर इसका जो पानी है पूरा छान कर निकाल देंगे। दाल के ऊपर हम फिर से पानी डालेंगे और इसे मसल मसल कर धो लेंगे, क्योंकि दाल भिगोने के बाद में हल्का हल्का लहसुन होती है। तो पानी डालकर इसे हम अच्छा से धोकर साफ़ कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे हम रख देंगे ताकि दाल में से पानी जो है पूरी तरह से निकल जाए। तो अभी ये गीला है हल्का हल्का, इसे हम टॉवल पे डालकर इसे हम अच्छा से पोंछ लेंगे ताकि ये जो दाल में पानी है ना पूरी तरह से सूख जाए, एकदम खिला खिला दाल रहे, पानी बिल्कुल भी ना रहे। तो मैंने एक टॉवल लिया है, टॉवल पर मैंने डाल दिया है दाल को। अब इसे हम रगड़ रगड़ के इसे अच्छा से सुखवा लेंगे। आप चाहे तो इसे फैलाकर पंखे के नीचे भी रख सकते हैं या इस तरह से आप टॉवल से पोंछ सकते हैं। तो ये देखिए दाल में से पानी पूरी तरह से सूख गए हैं एकदम। अब इसे हम एक थाली में ले लेते हैं। तो दाल को मैंने थाली में रख लिया है, देख सकते हैं पानी बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह से दाल में से पानी को पूरा सुखवा लेना है। चलिए चलते हैं गैस की तरफ। इधर मैं गैस पे पैन रख दी हूँ, पैन हल्का सा गर्म हो गई है। इसमें मैं डाल रही हूँ घी। तो ये देसी घी है, घर का बनाया हुआ घी है। आप चाहे तो मार्केट का भी ले सकते हैं या घी की जगह पे आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी में बनाइएगा, ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। घी को गरम कर लेना है। तो देख सकते हैं दो दाल मैंने डालकर इसमें देखा है तो घी गरम हो गई है। पूरा दाल को ना घी में डालकर हम इसे भूनेंगे।
पैन की जगह आप कढ़ाई या कोई और भी बर्तन ले सकते हैं और गैस का फ्लेम हाई करके दाल को हम घी में पकाएँगे। यानी हम जैसे नमकीन बनती है ना, वैसे हम कुरकुरा कर लेंगे। तो मैं नमकीन नहीं बना रही हूँ फ्रेंड, वीडियो पूरा देखिएगा, आप लोग को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और आप इसे सात से आठ दिन तक आप इसे स्टोर करके रखकर आप इंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी बनते हैं। तो इसे भूनने में लगभग आपको सात से आठ मिनट का समय लग जाएगा। गैस का फ्लेम हाई करके देख सकते हैं, जो दाल है ना पहले बड़े बड़े साइज़ में थे, अभी छोटे छोटे साइज़ में हो गए हैं। अब इसे हम घी में से छान करके निकाल लेंगे और बाकी जो एक्स्ट्रा घी पैन में बची रहेगी उसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। सभी दाल को घी में से निकाल लेना है और गैस को बंद कर देना है। जब दाल ठंडी हो जाए उसके बाद में एक ग्राइंडिंग जार में सभी दाल को डाल देना है। तो यहाँ पर दाल को पीसना है एकदम बारीक। तो यहाँ पर दाल को मैंने ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है। अब इसे ढक्कन लगाकर बारीक पीस लेंगे। तो दाल को मैंने अच्छा से पीस लिया है, देख सकते हैं। ये देखिए हल्का सा दानेदार बना हुआ है और दाल इसमें बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। मिक्सर को डुलाते हुए इसे अच्छा से पीस लेना है। वापस मैं वही पेन ली हूँ, इसमें जो घी बची हुई है लगभग दो से तीन छोटी चम्मच के लगभग में घी बची हुई है, उसी घी में डाल देंगे दाल का जो पाउडर हमने बना कर रखा है। और मीडियम लो टू फ्लेम पे चलाते हुए इसे हम भूनेंगे लगभग चार से पाँच मिनट तक। जैसे जैसे आप चलाते हुए भूनेंगे, ये जो दाल का पाउडर है ना एकदम दानेदार हो जाएँगे और इसका जो कलर है ना हल्का हल्का चेंज हो जाएगी और धीरे धीरे इसमें खुशबू आना शुरू हो जाएगी। तो ये देखिए दाल पूरी तरह से एकदम भुन गई है और एकदम दानेदार हो गए हैं। ये देखिए बस गैस का फ्लेम बंद कर देना है और बंद करने के बाद में आधी मिनट तक चलाते हुए और इसे भून लेना है। तो ये एकदम दानेदार हो गए हैं। अब इसे हम एक थाली या किसी प्लेट में निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसे हम रख देंगे साइड में और उसी पैन में हम डाल देंगे आधा कप भर के पानी और साथ में डालेंगे आधा कप चीनी। तो यहाँ पर मैं एक कप दाल ली हूँ तो आधा कप इसमें मैं चीनी डाल रही हूँ, एकदम परफेक्ट मीठा आएगा। अगर आप दाल ज़्यादा ले रहे हैं उसके हिसाब से चीनी कम ज़्यादा ले सकते हैं। चीनी को हम चाशनी बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे, बस चीनी को पानी में अच्छा से हम पका लेंगे।
तो धीरे धीरे इसको चलाते जाना है। यहाँ पर मैं ली हूँ खरबूजे का बीज, थोड़ा सा इसको भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है ना निकल जाए, क्योंकि अगर खरबूजे का बीज आप वैसे डालेंगे तो खरबूजे के बीज से ना थोड़ा सा ये धीरे धीरे ख़राब होने लगती है। अगर भून के डालेंगे काफ़ी अच्छा टेस्ट भी आती है और साथ में आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने भून लिया है, देख सकते हैं। अब भून कर हम इसे डालेंगे। और यहाँ पर चाशनी भी तैयार हो गई है, बस चीनी को गलाना है पानी में, कोई तार नहीं बनाना है। गैस का फ्लेम मीडियम लो रखेंगे और मीडियम लो फ्लेम पे दाल का जो पाउडर हमने बनाकर रखा था उसे हम डाल देंगे चाशनी में। तो देखने से आप लोग को पता चल रहा होगा कि ये जो मैंने दाल का पाउडर बनाया है ना, कितना दानेदार बना हुआ है, एकदम दानेदार बनी हुई है। और मीडियम लो टू फ्लेम पे ही चाशनी और दाल को हम अच्छा से पका लेंगे। तो ये देखिए पूरी तरह से अच्छा से जो चाशनी है ना, पूरी तरह से दाल जो है ना सोख लिया है। अब हम डाल देंगे जो हम खरबूजे का बीज को मैंने भून कर रखा था और मैंने डाल दिया है। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद आए ना तो इलायची का पाउडर भी ले सकते हैं या खरबूजे का बीज ही सिर्फ डालकर बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो से तीन मिनट तक और चाशनी में अच्छे से मैंने पका लिया है चलाते हुए। पानी पूरी तरह से सूख गए हैं, देख सकते हैं एकदम। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और बंद करने के बाद में इसे हम वापस एक मिनट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे। ये मिश्रण जो है हल्का हल्का ठंडा हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। तो वही थाली में ली हूँ जिसमें मैंने दाल का पाउडर पीस कर रखा था, उसी में मैं निकाल रही हूँ। आप चाहे तो दूसरे में भी निकाल सकते हो। बस इसे फैला देंगे और फैलाने के बाद में हल्का सा इसे ठंडा कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, उतना ही ठंडा करेंगे जितना कि हम हाथ से इसे अच्छा से छू सके। हल्का हल्का ठंडा हो गया है, देख सकते हैं। हाथों से इस तरह से इसे मैश कर देंगे और मैश करने के बाद में अब इसे हम बनाएँगे छोटे छोटे लड्डू। हाँ फ्रेंड, तो ये मैं दाल का लड्डू बना रही हूँ, वो भी मोतीचूर का। बहुत ज़्यादा बढ़िया बनते हैं, कोई भी नहीं कहेगा कि मोतीचूर का लड्डू दाल से बनी हुई है। एक बार आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। बनाने का जो तरीका है बहुत ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मोती का चूर का लड्डू अक्सर हम बनाते हैं ना तो उतना परफेक्ट नहीं बनता है, लेकिन इस तरीक़ा से आप बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़िया बनेंगे। आपको लगेगा ही नहीं कि मार्केट का मोतीचूर का लड्डू नहीं है। तो एक बार आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये जो दाल की मोतीचूर का मैं लड्डू बना रही हूँ आप लोग को बेहद ज़्यादा पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपनी फैमिली, अपने रिश्तेदारों में आप अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और हमारे चैनल पे जो फ्रेंड नए नए आए हुए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। और यूट्यूब फैमिली और फेसबुक फैमिली हमारी वीडियो कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो हमारे जो लड्डू है बनकर तैयार हो गए हैं। थोड़ा सा मैं इसके ऊपर केसर डालकर डेकोरेट कर दी हूँ। आप चाहे तो ऐसे भी खा सकते हैं। ए वन नंबर की लड्डू बनी हुई है। तो फ्रेंड ज़रूर से एक बार ट्राई करिएगा। एकदम रसीली रसीली लड्डू बनकर तैयार हुई है। तोड़कर मैं दिखा रही हूँ, ये देखिए मुंह में जाते ही घुल जाएंगे लड्डू। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। जैसे हम मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं ना, बिल्कुल वही टेस्ट आती है। तो आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। I hope आज की हमारी रेसिपी आप लोग को बेहद ज़्यादा पसंद आई होगी। फिर कल एक दूसरी नई रेसिपी लेकर के आऊँगी, तब तक आप लोग एंजॉय करिए। धन्यवाद।